हेलो स्टूडेंट्स, क्लास फिफ्थ आज हम आपकी हिंदी व्याकरण की किताब से पाठ चार Sangya पढ़ेंगे।
जो आज हम आपकी हिंदी व्याकरण की किताब नव्या, उससे पाठ चार Sangya पढ़ेंगे। Sangya. Sangya का अर्थ है नाम। संसार में प्रत्येक वस्तु का कोई ना कोई नाम होता है। अब आपकी किताब में नीचे जो चित्र दिया गया है उसको ध्यान से देखिए। चित्र में जूही के मम्मी और पापा सोफे पर बैठे हैं। जूही कुर्सी पर बैठकर किताब पढ़ रही है। उसका छोटा भाई खिलौने से फर्श पर खेल रहा है। गमले में एक पौधा लगा है। मेज पर टीवी रखा है। दीवार पर गांधी जी और नेहरू जी के चित्र लगे हैं। एक और अष्टधातु की मूर्ति रखी है। उपयुक्त अनुच्छेद में रंगीन छपे शब्द Sangya कहलाते हैं। नीचे दिए गए शब्दों पर भी आप विचार कीजिए। अभी आपने जो ऊपर शब्द देखे सभी लाल रंग से लिखे हुए हैं। ये सभी किसी न किसी वस्तु व्यक्ति के नाम हैं। अब नीचे अब देखिए, आपको जो चित्र दिए उन्हें भी देखिए। शास्त्री जी क्या है? व्यक्ति। प्रसन्नता भाव है। गरीबी दशा या स्थिति। कार क्या है? एक वस्तु और चीनी क्या है? एक पदार्थ। ये सभी नाम क्या है? Sangya. तो मतलब Sangya किसे कहते हैं? किसी वस्तु, पदार्थ, व्यक्ति, भाव, दशा या स्थिति को Sangya कहते हैं। अभी आपने पीछे देखा। Sangya के नीचे दिए गए भेद हैं। इसके कई प्रकार हैं। पहला है व्यक्तिवाचक Sangya. नीचे दिए गए चित्रों को देखिए और उनके नाम पढ़िए। जैसे लिखा हुआ हिमालय, हिमालय का चित्र बनाए, लाल बहादुर शास्त्री, कुतुब मीनार। अब यहाँ पर देखिए, हिमालय एक विशेष पर्वत का नाम है। सभी पर्वत, पर्वत तो बहुत है, लेकिन हिमालय तो एक ही है ना। लाल बहादुर शास्त्री एक विशेष व्यक्ति का नाम है। लाल बहादुर शास्त्री एक, एक विशेष व्यक्ति थे तथा कुतुब मीनार एक विशेष इमारत है। हर इमारत तो कुतुब मीनार नहीं है। अतः ये सभी क्या है? व्यक्तिवाचक शब्द हैं। मतलब जो शब्द किसी विशेष प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव का बोध कराते हैं। किसका? विशेष प्राणी, उसके समान दूसरा नहीं कोई। व्यक्तिवाचक Sangya कहलाते हैं। ये अब आता है दूसरा, जातिवाचक Sangya. नीचे दिए गए चित्रों को देखिए और उनके नाम पढ़िए। जैसे घर, घर क्या होता है? बहुत सारे होते हैं, कोई विशेष नहीं होता।
बैल एक प्राणी है, प्राणी बहुत सारे होते हैं। पुस्तक पुस्तक भी अनेक होती है। यहाँ घर, बैल और पुस्तक शब्द किसी विशेष प्राणी, वस्तु या स्थान का बोध नहीं करा रहे, कोई विशेष चीज़ नहीं है, अलग इस प्रकार की कई सारी चीज़ें होती हैं, बल्कि उनकी संपूर्ण जाति को प्रकट कर रहे हैं। जैसे घर बहुत सारे समूह को प्रकट कर रहे हैं, बहुत सारे। अतः यो जैसे बैल एक प्राणी है, उसी प्रकार से अनेक प्राणी हैं, पुस्तक भी बहुत सारी होती हैं। तो जो शब्द किसी प्राणी, स्थान अथवा वस्तु की जाति या समूह का बोध कराते हैं, उसे जातिवाचक Sangya कहते हैं। अब आती है तीसरी भाववाचक Sangya. अब नीचे जो चित्र दिए हैं उनको देखिए। पहला लिखा है बुढ़ापा, फिर लड़ाई, फिर गर्मी। यहाँ बुढ़ापा, लड़ाई और गर्मी शब्दों से कोई ना कोई भाव प्रकट हो रहा है। जैसे बुढ़ापा प्रकट हो रहा है, लड़ाई से लड़ने का भाव प्रकट हो रहा है, गर्मी से गर्म का भाव प्रकट हो रहा है। इन्हें हम महसूस कर सकते हैं, देख सकते, देख या छू नहीं सकते। इनको हम महसूस तो कर रहे हैं, लेकिन हम इनको लड़ाई को छू सकते हैं नहीं सकते। अतः ये क्या है हमारे लिए भाववाचक Sangya, एक भाव उत्पन्न कर रही है। जो शब्द किसी भाव, गुण, दोष, स्वभाव आदि का बोध कराते हैं, उसे भाववाचक Sangya कहलाते हैं। अब आते हैं हमारी जो भाववाचक संज्ञाएँ हैं, किस तरह से बनाते हैं हम उनको। भाववाचक संज्ञाएँ चार प्रकार के शब्दों से बनती हैं, जैसे जातिवाचक Sangya, विशेषण, क्रिया तथा सर्वनामों से बनाई जाती हैं। पहले हम देखेंगे जातिवाचक Sangya से किस प्रकार बनती हैं। जातिवाचक संज्ञाओं के शब्द हैं दुकानदार, बूढ़ा। दुकानदार से क्या बनेगा भाव? दुकानदारी। बूढ़ा से बनेगा बुढ़ापा। माता से मातृत्व, शत्रु से शत्रुता, बच्चा से बचपन। अब पहरेदार से पहरेदारी। शिशु शैशव, मानव से मानवता, मित्र से मित्रता, पुरुष से पुरुषत्व। अब आता है विशेषण शब्द से भी भाववाचक Sangya बनती है। जैसे विशेषण किसी चीज की विशेषता बताते, ऊंचा, ऊंचा से क्या बनेगा? ऊंचाई। चतुर से चतुरता, गोल से गोलाई, मधुर से मधुरता, उदार से उदारता। और मोटा से मोटापा, खट्टा से भाव बनेगा खटास, भला से भलाई, अच्छा से अच्छाई, सुंदर से सुंदरता। अब तीसरा वर्ड आता है, शब्द आता है क्रिया से। क्रिया से भी भाववाचक संज्ञाएँ बनती हैं। जैसे उड़ना, उड़ना क्रिया है, उससे बनेगा भाव, क्या बनेगी? उड़ान। लिखना, लिखना से आएगी लिखाई या लिखावट। चलना से चाल, और हंसना हंसी, पढ़ना पढ़ाई, खेलना खेल। ये सभी क्रिया से बने हैं भाववाचक संज्ञाएँ। अब इसके बाद चौथा आता है सर्वनाम। सर्वनाम शब्दों से भी भाववाचक संज्ञाएँ बनती हैं। जैसे सर्वनाम शब्द है पराया, उससे भाववाचक क्या बना? परायापन। अहम से अहंकार, अपना से अपनापन, निज से निजत्व, स्व से स्वत्व, मम से ममता, ममत्व या ममता। अतः अब हमने देखा कि इस पाठ में अभी हमने पढ़ा, सभी नाम संज्ञा कहलाते हैं। संज्ञा तीन प्रकार की होती है। कौन? विशेष प्राणी, किसी वस्तु विशेष प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव उनके नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। एक ही प्रकार के सभी प्राणियों या वस्तुओं के नाम को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु के भाव, गुण, दशा, स्वभाव वाले शब्द को भाववाचक संज्ञा कहते हैं।